तो यहाँ पे गाइज और कोई हमारी एरर नहीं आ रही, सारी अब किसकी हैं, Layout वाली एरर्स हैं, सब सॉल्व हो गई। हमारी जो इंपोर्ट वाली एरर्स थी वो ज़्यादातर सही हो चुकी हैं सब। ले ये भी तीन Layout की हैं एंड ये तीन भी गाइज Layout की हैं, तो ये हो चुका है हमारा। एंड मेन एक्टिविटी में आप देख सकते हो अब हमारी जो टास्क टास्क अडेप्टर वाली ये वाली क्लास वाली एरर आई थी, राइट, क्योंकि मैंने यहाँ पे इंप्लीमेंट करा था इस पे आइटम लिसनर पे, वो क्या हो चुका है अब नहीं आ रही है। यहाँ पे भी सिर्फ कौन सी आ रही है, Layout वाली आ रही है, एक इसकी आ रही है, ये हम बाद में क्रिएट करेंगे। तो ये भी गाइज हमारा हो चुका है। अब देख लेते हैं और कौन सी हमारी यहाँ पे और कौन सी एक्टिविटी है, तो कौन कौन सी हो गई, मेन एक्टिविटी हो गई, टास्क अडेप्टर हो गया यहाँ पे हमारा कॉपी। तो यहाँ पे गाइस इसको टास्क अडेप्टर को अब क्या कर दूंगा मैं, बंद कर दूंगा। टास्क अडेप्टर क्रिएट हो चुका है। अब हमारी कौन सी है, ऐड टास्क एक्टिविटी और ओके, जावा में बस गाइस ये आखिरी बची है। तो ऐसा करते हैं पहले जावा वाली फाइल ही कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये कौन सी है, मेरी एक्टिविटी है। ओके, तो मुझे एक्टिविटी ऐड करनी है, तो इसका नाम क्या है गाइस, ऐड टास्क एक्टिविटी। तो सिंपल मैं इसका नेम यहीं से कॉपी कर लेता हूँ, कोई इशू नहीं है। एंड इसके नेम को कॉपी कर लिया है गाइस मैंने सिंपल। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा प्रोसेस है। पहले क्या कर लेते हैं, खाली इसकी एक्टिविटी को क्रिएट कर लेते हैं, इसका कोड बाद में कॉपी करते हैं। तो यहाँ पे आ गया क्या इसका हमारा पैकेज नेम। सिंपल आप जाओगे इसमें राइट क्लिक करोगे, न्यू क्या क्रिएट करना है हमें, एक एक्टिविटी क्रिएट करनी है। एक्टिविटी में क्या, एक्टिविटी में मुझे क्रिएट करनी है एक एम्प्टी एक्टिविटी। ओके, तो यहाँ पे आ गई एक empty activity and empty activity का मैं सिंपल क्या दे दूंगा, नेम दे दूंगा क्या, add task activity. Okay, generate layout file ऐसा करते हैं, बना लेते हैं इसका सिंपल। एंड सिंपल ऐसे क्या कर देते हैं, फिनिश कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारी क्या क्रिएट हो जाएगी, एक ब्लैंक एक्टिविटी आ जाएगी, जो किस नाम से है गाइस हमारी, ऐड टास्क एक्टिविटी। ओके, तो यहाँ पे हमारी क्रिएट हो गई है। यहाँ पे क्या कर रहा है, ग्रेडल सिंक कर रहा है, तो इसे सिंक होने देते हैं। एंड इतने क्या करते हैं, कोड कॉपी कर लेते हैं जितने ये सिंक हो रहा है। तो गाइस यहाँ पे किस पे आ गए हम, अपनी ऐड टास्क एक्टिविटी पे आ चुके हैं। एंड सिंपल आपको यहाँ पे कहाँ से कॉपी करना है, एक्स्ट्रा पे से, यहाँ से आपको कॉपी करना है। एंड सिंपल हम कर लेंगे पूरा कोड नीचे तक कॉपी, इसे कॉपी करके, क्योंकि अगर हमारे यहाँ पे कोई गलती हो गई गाइस तो पूरा हमारा क्या आ जाएगा, कोड में एरर आ जाएगी। तो इस चीज़ पे ध्यान रख के करना हमेशा कि आपको कौन सी कॉपी करनी है। ओके, तो यहाँ पे सब कुछ सही लग रहा है गाइस। सिंपल क्या कर लेंगे, यहाँ पे कॉपी कर लेंगे इसे एंड किसमें पेस्ट कर देते हैं, अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में पेस्ट कर देते हैं। एंड एक चीज़ पे और ध्यान देना गाइस, इसमें क्या करा है, ये जो हमारी डेटाबेस से वैल्यू ले रहा है टास्क एंट्री की। ओके, तो इसका भी इंपोर्ट यहाँ पे ऐड है, तो हमें ये भी लेना पड़ेगा। ओके, हो सकता है हमें खुद ही आ जाएगा ये, तो इसकी भी कोई इशू नहीं है। अगर किसी का ना आए, बाय चांस बता रहा हूँ, अगर यहाँ पे किसी का खुद से इंपोर्ट ना हो तो आप यहाँ से सिंपल इस वाले इंपोर्ट को क्या कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो, तब भी कोई एरर नहीं आएगी। तो सिंपल गाइस मुझे क्या करना है, यहाँ से पूरा कॉपी करना है, यहाँ से यहाँ से नीचे वाले कर्ली ब्रेसेस से पूरा कॉपी कर देंगे गाइज। एंड यहाँ पे क्या कर दिया मैंने, पूरा पेस्ट कर दिया है। एंड यहाँ पे कौन कौन सी हमारी एडिट टेक्स्ट आ गया, इसे इंपोर्ट कर ली। जो जो क्लासेस मिसिंग है हमारी सबको इंपोर्ट कर लेंगे। यहाँ पे बटन को इंपोर्ट कर लिया, सिंपल इंटेंट को यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया गाइस। एंड ये हमारा Layout का है, ये भी Layout का है, व्यू है, व्यू को अपडेट कर लेते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं सॉरी। एंड टास्क एंट्री इसको इंपोर्ट कर लेते हैं। एंड गाइज ये भी क्या रेडियो ग्रुप हमारा क्या है, बटन वाला है, तो इसको भी हम नहीं कर सकते, Layout है। तो गाइज सब कुछ हमने यहाँ पे कर लिया है ज़्यादातर जो हम खुद से कर सकते थे। तो यहाँ पे हमारे इसके सारे इंपोर्ट पूरे हो चुके हैं। तो यहाँ पे जितनी जावा फाइल्स हैं फिलहाल क्या कर लेते हैं, इन्हें एक जगह कर लेते हैं जिन जिन में हमारी एरर्स आ रही है। एंड डेटाबेस में हमारी कोई एरर नहीं है तो डेटाबेस वाले उसको कुछ नहीं छोड़ते हैं, छेड़ते हैं अभी फिलहाल। आप किस पे देख लेते हैं, Layout में चले जाते हैं। Layout में हमारी दो फाइल हैं, activity main and activity add task. तो इसमें देख लेते हैं हमारी कितनी एक्टिविटी, कितनी Layout फाइल्स हैं, हमें क्या क्या चेंजेस करने हैं। तो यहाँ पे इसे बंद कर देता हूँ guys, simple add task activity को। एंड यहाँ पे क्या कर लेते हैं, अब ये ग्रेडियंट खुल गया, ग्रेडियंट पर भी बाद में करेंगे, पहले Layout ऐड कर देते हैं। तो ये किसकी आ गई हमारे पास, add task activity add task वाली एक्सएमएल फाइल आ गई है, Layout फाइल। तो आप सिंपल इसे ऊपर से भी कॉपी कर सकते हो, छोड़ के भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। बट फिलहाल मैं इसे पूरा ही कॉपी कर लेता हूँ। हमारी पूरी फाइल आ गई, एक बार चेक कर लेते हैं कुछ छूटा तो नहीं। एंड हमें इसे किस में कॉपी करनी है गाइस, एक्टिविटी एड टास्क में। ओके, तो सिंपल इसे हम कर देंगे, ये कॉन्स्टेंट Layout बना हुआ है गाइस, तो सिंपल कंट्रोल ए, क्योंकि मैंने पूरा ही सिलेक्ट कर रखा है। एंड सिंपल क्या कर दूंगा, कंट्रोल वी कर दूंगा। तो यहाँ पे क्या आ गया, हमारी एड टास्क क्रिएट हो गई है। अब गाइस यहाँ पे क्या आ रही है, हमारी बहुत सी एरर आ रही है। क्यों? क्योंकि डायमेंशन वाली हमारे पास अभी कोई क्रिएटेड नहीं है, स्ट्रिंग्स हमारे पास क्रिएट नहीं है, तो ये अभी एरर्स आ रही हैं क्योंकि जो रिसोर्स की वैल्यूज हैं वो अभी क्या है, मिसिंग है हमारी। ओके, तो इसकी कोई इशू नहीं है, कोई इसमें डर की बात नहीं है, हम इसे अभी कर लेंगे। अब किस पे चलते हैं गाइस, सेकंड उस पे चलते हैं। अब क्या कॉपी करना है हमें, तो इसे मैं फिलहाल बंद कर देता हूँ सिंपल। फिर किस पे चलते हैं, जो हमारी मेन एक्टिविटी है उसकी Layout फाइल आ गई, तो सिंपल इसे भी कॉपी कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे इसे कॉपी कर लेते हैं एंड सिंपल Layout फाइल में जाके इसे भी पेस्ट कर देते हैं हम यहाँ पे। एंड गाइज एक चीज़ और, यहाँ पे गाइज हमारा जो रिसाइकलर व्यू है ये कौन सा है, पुराना वाला है। तो सिंपल आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे कॉपी करा राइट, मेरा रिसाइकलर व्यू में यहाँ पे क्या आ रही है, एरर आ रही है। तो आप सिंपल क्या कर सकते हो, यहाँ से आप रिसाइकलर व्यू को क्या कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। एंड सिंपल आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे टाइप कर सकते हो रिसाइकलर व्यू एंड आपको यहाँ पे दिख जाएगा रिसाइकलर व्यू राइट। तो यहाँ पे कौन सा आ गया, एंड्रॉइड एक्स वाला हमारे पास आ गया। तो यहाँ पे अब एरर रिमूव हो गई, रिसाइकलर व्यू है बस, क्या अपडेटेड वाली मैंने इंपोर्ट कर ली यहाँ पे फाइल लाइब्रेरी जो है। और यहाँ पे फ्लोटिंग बटन है, ये वाला भी सपोर्ट नहीं कर रहा है इसे, तो इसको भी क्या कर लेंगे यहाँ पे, इसको भी यहाँ पे डिलीट कर दूंगा फिलहाल मैं। एंड यहाँ पे यहाँ पे गाइस सिंपल मैं लिख सकता हूँ फ्लोटिंग। अब यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, दो ऑप्शन आ गए गाइस, एक एक्सटेंडेड आ गया, एक सिंपल फ्लोटिंग एक्शन बटन आ गया। तो मुझे क्या चाहिए, सिंपल फ्लोटिंग एक्शन बटन चाहिए। ओके, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो आप देख सकते हो अब Layout में कोई एरर नहीं आ रही है।
ओके, ये फिक्स हो गया। एंड गाइस एक चीज़ और कुछ लोग कुछ लोगों ने मुझे ये भी कंप्लेन करा कि सर आप इसमें इतना टाइम क्यों वेस्ट करते हो, आप इसे डायरेक्टली कॉपी पेस्ट जैसे ज़्यादातर एक्चुअली मैं गाइस इसमें आपको डायरेक्टली कॉपी करके फाइल्स डायरेक्टली कॉपी करके भी दिखा सकता हूँ। बहुत सिंपल तरीका है, सिंपल फाइल्स उठा के यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना है, उससे आपको एक एक करके क्रिएट भी नहीं करनी पड़ेगी एंड बहुत जल्दी मेरा भी टाइम बचेगा, आपका भी टाइम बचेगा। बट मैं हमेशा ये आपको इसलिए करके दिखाता हूँ क्योंकि जब भी आप कोई फाइल्स इंपोर्ट करो, अब आप लोग इतना यूज टू नहीं है अभी, क्योंकि कोई छोटी छोटी अब जैसे इवन ये रिसाइकलर व्यू या इसमें भी अगर आपकी कोई एरर आती है, अब ज़रूरी नहीं है आप सिंपल इसी पे वर्क करोगे, राइट। हो सकता है आप साइड में कुछ अपने भी प्रोजेक्ट कहीं से फेच कर रहे हो, आप उस पर वर्क कर रहे हो। तो गाइस इन चीज़ों से क्या होता है, थोड़ी सी आपकी प्रैक्टिस होती है कि किस चीज़ को कैसे हैंडल करना है, कैसे उसे इंपोर्ट करना है, कौन सी फाइल इंपोर्ट वाली है, कौन सी पुराने वर्जन वाली है। तो मैं इसलिए स्टेप बाय स्टेप करके दिखाता हूँ, इससे क्या होता है आपकी प्रैक्टिस होगी और कोई इशू नहीं है। मेरे पास और भी बहुत टाइम सेविंग टिप्स हैं इसमें, मैं बहुत जल्दी करवा सकता हूँ इसे इम्पोर्ट, बट उससे आप कुछ सीखोगे नहीं। एंड बहुत यूट्यूब पे आपको ऐसे बहुत ट्यूटोरियल मिल जाएंगे जिसमें वो सिंपल पाँच मिनट में पूरा कोई भी प्रोजेक्ट आपको कन्वर्ट करवा सकते हैं। मुझे भी आता है एंड्रॉयड एक्स में कन्वर्ट करना करवाना, बट मैं ज़्यादा लॉन्ग वे इसलिए लेता हूँ क्योंकि गाइज अगर आप तीन चार वीडियो चालीस मिनट की वीडियो देख के ये सीख जाओगे तो आपको चालीस अलग प्रोजेक्ट में जो एरर्स आएंगी उसका जो टाइम बचेगा आपका बहुत ज़्यादा टाइम बचने वाला है। तो ये चीज़ ऐसी होती है, आपको जैसे जैसे एक्सपीरियंस करते रहोगे, जैसे आपको आदत पड़ती रहेगी, आप खुद से फिर आपको इवन खुद से आप इंपोर्ट करोगे या कुछ करोगे तो आपको एरर्स बिना आपके पता लगे आपको अपने आप समझ में आती रहेंगी कि यहाँ पे कौन सी एरर है या क्यों आ रही है। ओके, तो ये हैबिट डेवलप करना बहुत ज़रूरी है गाइस। एंड मैं स्टार्टिंग से इसीलिए ऐसे करवा रहा हूँ क्योंकि आप लोगों की हैबिट क्रिएट होनी चाहिए गाइस। इस कोर्स का एक और मेन रीज़न क्या है कि आपकी जो हैबिट है गाइस, हैबिट आनी चाहिए कि एरर्स को कैसे टैकल करना है, क्योंकि अगर एरर्स आप टैकल नहीं कर पा रहे हो तो बहुत प्रॉब्लमेटिक वाली बात है, क्योंकि एंड्रॉयड स्टूडियो में लिटरली हर स्टेप पे आप कोई सा भी कोड कॉपी करो, कुछ भी करो, आप अपना भी कर रहे हो तो लाइब्रेरीज में प्रॉब्लम आएगी, आपके फ्रेमवर्क में कॉपी आएगी, दस जगह प्रॉब्लम आएगी गाइस। तो टैकल करना बहुत ज़रूरी है किसको, एरर्स को आना। तो यहाँ पे गाइज दोबारा पर चलते हैं, तो हमारी दो Layout फाइल्स यहाँ पे कॉपी हो चुकी हैं, थर्ड वाली पे देख लेते हैं। एंड ये मैंने ऑलरेडी कॉपी कर दी हमारी मेन एक्टिविटी, तो सिंपल मैं इसे क्या कर देता हूँ, बंद कर देता हूँ। ये कौन सी है हमारी, ओके ये ग्रेडियंट फाइल थी, इसे बाद में करेंगे। एक हमारी एक और Layout फाइल है, क्या नाम है इसका, टास्क Layout. ओके, तो गाइस यहाँ पे सिंपल क्या कर लेते हैं, इसे भी कॉपी कर लेते हैं एंड नीचे तक कॉपी कर लूंगा इसे, सिंपल यहाँ पे कॉपी कर लिया है। और इसका क्या करना है गाइस, नाम हमें सिंपल याद कर लेना है, टास्क Layout. ओके, टास्क का Layout क्रिएट कर रहे हैं हम। तो आप कहाँ पे जाएंगे गाइस, अपने Layout वाले फोल्डर में जाएंगे। सिंपल यहाँ पे क्या क्रिएट करेंगे, न्यू और क्या Layout रिसोर्स फाइल क्रिएट कर देंगे यहाँ पे। और यहाँ पे नाम क्या दे देंगे गाइस इसका, सिंपल टास्क Layout. ओके, ये हमारा नाम था उसमें गिवन, तो ये क्या आ गया, टास्क Layout. एंड सिंपली हमने इसे कर दिया ओके। अब गाइस इसमें ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट क्या था, कॉन्स्ट्रेंट Layout लगा हुआ था, मैंने इसलिए चेंज नहीं करा क्योंकि हमने ऑलरेडी पूरा टास्क पूरा इसका कोड कॉपी कर ही रखा है, जब रिप्लेस ही करना है तो कोई इशू की बात नहीं है। ओके, यहाँ पे आ चुका है, यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस देता दे देते हैं गाइस इसके वर्जन में, ताकि थोड़ा सा अलग सा लगे ये। अब इसमें भी क्या प्रॉब्लम आ रही है, एक तो बैकग्राउंड में जो हमारा ग्रेडियंट वाला है उसमें एरर आ रही है, एंड कौन सी आ रही है गाइस, डायमंड वाली एरर आ रही है। तो अब क्या कर लेते हैं, अपनी वैल्यूज़ को भी खोल लेते हैं, बट इससे पहले क्या कर लेते हैं, ड्रॉएबल में अपनी क्रिएट कर लेते हैं जो हमारी ये वाली एरर आ रही है। ओके, तो गाइस यहाँ पे हमारी जो ड्रॉएबल वाली फाइल है, जो ग्रेडियंट फाइल है, उसका नाम क्या है, प्रायोरिटी सर्कल। तो मैं सिंपल क्या कर देता हूँ, यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ priority circle and simple guys यहाँ पे आप ड्रॉएबल पे जाके new drawable resource file create कर सकते हो एंड इसका नाम क्या दे सकते हैं हम, प्रायोरिटी सर्कल। एंड बाकी चीज़ें हमारी ऑलरेडी क्या है, सिलेक्टेड हैं, सिंपल कुछ नहीं करना है हमें, यहाँ पे ओके कर देना है।